नमस्कार दोस्तों, आप लोगों ने मेरी कई बार वीडियोस देखी होंगी और मैंने आपके सबके कमेंट्स पढ़े जो चाइना के ऊपर मैंने वीडियोस बनाई हैं। अब चाइना का ये आखिरी दाव है कि अपने कंट्री को बचाने का, और इसमें होगा क्या आगे जाकर, ये मैं सारी चीज़ें आपको डिस्कस करूंगा। लेकिन सबसे पहले दो चीज़ें, एक तो आपके क्वेश्चंस का मुझे आंसर देना है कि अभी तक जो वीडियोस हैं आपको कंफ्यूजिंग क्यों लगती हैं, और यही प्रॉब्लम्स हैं भारतीयों की। लेकिन इस प्रॉब्लम को ख़त्म करने से पहले जो मेरी रिक्वेस्ट है आपसे कि एक वाइब्रेशंस हम इकट्ठी कर रहे हैं जो मैं खुद लगाऊं, और एक कुछ गुड न्यूज़ भी अगले दो तीन दिनों में मैं देने वाला हूं आपको। बहुत ही अच्छी न्यूज़ है, मेरी पर्सनल लाइफ की नहीं है, आप ही के लिए कुछ बड़ा करने वाला हूं, वो मैं डिक्लेयर भी करने वाला हूं आपके सामने। अब आते हैं, पहला तो ये कि जो वाइब्रेशन है जय सिया राम की, ये कंटिन्यू रखिए। हम सब मिलकर अपने देश को आगे लेके जा सकते हैं। चाइना के ऊपर बाद में आता हूं। पहली बात तो ये, कमेंट्स में जय सिया राम लिखते जाइए, लिखते जाइए, लिखते जाइए, ताकि वाइब्रेशंस इकट्ठी हों और हम सब इकट्ठे होकर इस वाइब्रेशन से अपने कंट्री को आगे लेके जाएंगे। और ये Sumeet Jain आपके साथ रहेगा हमेशा, और कंट्री को आगे लेके जाने के लिए जो भी करना पड़ेगा मैं करने को तैयार हूँ। और इसी के तहत एक गुड न्यूज़ आपके साथ शेयर भी करूंगा। एक ये दूसरा, अभी तक जो मेरी वीडियोज़ हैं अगर आप देखेंगे सभी का एक पैटर्न है। पैटर्न ये है, वो है सच्चाई का। सच्चाई ये है कि मैंने हमेशा बोला कि चाइना की जो मार्केट है वो डाउन है। कभी भी मैं ये नहीं कहता हूं आज डाउन है, कल को बोलता हूं बहुत अच्छा चल रहा है, फिर डाउन है, ऐसा काम मेरा है ही नहीं। पहली बात समझिए आप कि अभी तक मैंने क्या बोला है। पहला, चाइना डाउन है, चाइनीज गवर्नमेंट कोई पैकेज देने वाली है, ये मैं पिछले पाँच छः महीने से बोल रहा था। अब पैकेज is coming और नवंबर के बाद आएगा। लेकिन जैसे ही चाइनीज गवर्नमेंट को पता लगा कि यहाँ पर ट्रंप के आने के चांसेस ज़्यादा हैं कमला हैरिस से, उन्होंने पैकेज जो नवंबर में अनाउंस करना था उन्होंने सितंबर एंड में अनाउंस कर दिया। और पैकेज भी ऐसा था कि एकदम से पूरी स्टॉक मार्केट शूटअप होनी शुरू हो गई। Real estate की मार्केट है वो शूटअप होनी शुरू हो गई। हर चीज़ ऐसा लग रहा है कि ठीक चल रही है। अभी जो चाइनीज न्यू ईयर का टाइम था उसके अंदर भी अच्छी स्पेंडिंग लोगों ने करी है, तो इंटरनल जो इकोनॉमी है वो भी बढ़नी शुरू हो गई है। कल स्टॉक मार्केट ने बढ़ना है और चांसेस हैं कि स्टॉक मार्केट बिल्कुल शूट अप कर जाएगी और उसे बंद करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर एक ब्रेकर लगाया हुआ है चाइनीज गवर्नमेंट ने कि अगर 10% से ज़्यादा कभी भी इकोनॉमी ये स्टॉक मार्केट बढ़ती है तो ये ऑटोमेटिकली उसको क्लोज कर देते हैं। अब ये बढ़ेगी क्यों, इसके कई फैक्टर्स हैं, वो भी बताऊंगा आपको। लेकिन मैंने आपको ये भी बताया एक वीडियो में, जो कल मैंने वीडियो बनाया था, कि चाइनीज कंट्री को छोड़कर भाग रहे हैं। अब ये लोगों ने बोलना शुरू कर दिया, आप तो कह रहे हैं कि इतना बड़ा पैकेज दिया है और इकोनॉमी बाई राइज कर रही है। इकोनॉमी राइज मैंने कभी भी नहीं बोला है, मैंने स्टॉक मार्केट राइज किया है, इसके बारे में बोला है। तो फिर आप कैसे बोल सकते हैं अभी अभी आप बोल रहे हैं कि लोग छोड़ के भाग रहे हैं। ओ भाई, जो पैकेज है वो आज अनाउंस हुआ है, लोग तो पिछले दो साल से भाग रहे हैं। तो मैंने जो आपको इन्फॉर्मेशन दिया है कि पिछले दो सालों में लाखों लोग यहाँ से जो मल्टी जो मिलियनियर्स और बिलियनियर्स थे वो कंट्री को छोड़कर भाग गए, क्योंकि जो यहाँ पे कंट्रोल था गवर्नमेंट का वो बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो गया था और उन्हें लगता था कि ये कंट्री बच नहीं सकता है, हमारे पैसे सेफ नहीं है, तो वो छोड़ के चले गए। पैकेज आज आया है, लोग पहले छोड़ गए, या प्लानिंग जो है भागने की यहाँ से वो पहले से बनाई हुई है। आप चीज़ों को रिलेट नहीं करते हैं और एकदम से गालियाँ निकालना शुरू कर देते हैं। तो प्लीज़ थोड़ा सा डीपली समझा कीजिए, पहली बात तो ये। दूसरा, जो ये stock market राइज किया है उसका रीजन क्या था, इसके लिए मैं आपको लेकर चलूंगा। 1997 में जब एशिया का एक एक क्राइसिस आया था पूरे एशिया में, तब भी यही हुआ था कि जो फाइनेंशियल क्राइसिस थी उसमें चाइना भी बहुत ज़्यादा नीचे आ गया था और इन्होंने अपनी इकॉनमी को खोलने के लिए दो साल लगा दिए, यानी कि दो साल इन्होंने प्लानिंग करी। अभी अब आज भी देखिए, कोविड के खुलने के बाद इन्होंने जितने भी प्लान बनाए Real estate को ऊपर लेके जाने के, नहीं चले, कंपनीज को ऊपर लेके जाने के प्लान बनाए, नहीं चले। तो अल्टीमेटली इनको हिस्ट्री में जाना पड़ा। और मैं हमेशा बोलता हूँ, कम्युनिस्ट पार्टी हमेशा ही हिस्ट्री से सबक लेती है और आगे जाकर वो अपने फ्यूचर को ठीक करते हैं। और मैं हिस्ट्री के ऊपर क्यों बोल रहा हूँ, इन्होंने 97 में क्राइसिस आया और 99 में जाकर एक पैकेज दिया, एक पैकेज अनाउंस किया और पूरे जो वर्ल्ड की मीडिया थी उसमें आना शुरू हो गया कि China is now birth of a super power, ये वर्ल्ड की एक सुपर पावर बनने वाली है। इन्होंने ऐसा प्लान बनाया है। प्लान क्या था? तब भी इन्होंने दो साल पहले कभी इन्होंने मैन्युफैक्चरिंग के ऊपर पैसे लगाए, नहीं चला। इन्होंने और इंडस्ट्री को उठाने की कोशिश करी, Real estate में पैसे लगाए, नहीं चले। तो अल्टीमेटली इन्होंने क्या किया, जो गवर्नमेंट की कंपनीज होती हैं, प्लीज ध्यान से सुनना भी, कि जो प्लानिंग चाइनीज ने तब करी थी 99 में, वही प्लानिंग इन्होंने आज भी करी है। ये अंदर की बातें बता रहा हूं, कोई मीडिया इसको कवर नहीं करेगा, नॉट अ सिंगल वन। अब हुआ क्या था, 99 में जो गवर्नमेंट की जो कंपनीज होती हैं, जिसे हम पीएसयू बोलते हैं, पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स, चाइना में वो बहुत भर, भरमार थी और वो stock market के अंदर वो रजिस्टर्ड भी थी। तो चाइनीज गवर्नमेंट ने क्या किया, इन सब कंपनीज को बोला आप लोन लीजिए, आपको लिबरल वे पर सस्ते दामों पर आपको लोन दिया जाएगा और ये लोन का पर्सनल लोन लीजिए जो डायरेक्टर्स हैं उनके नाम पर, you will get billions of dollars, कोई दिक्कत नहीं है, कोई पूछ गिछ नहीं। लेकिन आपको काम क्या करना है, आपको इस पैसे को लेकर अपने बिजनेस में नहीं लगाना है, आपको इससे stock market में लगाना है। हुआ क्या, ये बिलियंस ऑफ डॉलर्स, तब तो मिलियंस होते थे, आजकल बिलियंस की बात होती है। वो मिलियंस ऑफ डॉलर्स जो इनको दिए गए वो सारा पैसा इन्होंने stock market में लगाना शुरू कर दिया। जब पब्लिक सेक्टर जो कंपनीज होती हैं, बैंक्स होते हैं, इंश्योरेंस कंपनीज हैं, जब उनके शेयर बढ़ने शुरू हुए, एक सेंटिमेंट्स इंक्रीज आए कंपनी लोगों के दिमागों में कि कंट्री अब अच्छा कर रही है, तो लोगों ने इन्वेस्ट करना शुरू कर दिया। जब लोकल इन्वेस्टर भी इन्वेस्ट करता है stock market में तो stock market उठनी शुरू होती है। दो साल दो साल में चाइना की जो ये स्टॉक मार्केट थी शूट अप कर गई और उससे एक सेंटीमेंट क्रिएट हुआ बिजनेस का भी, इंटरनेशनली भी, और लोगों ने इंटरनेशनली आकर पैसा इन्वेस्ट करना शुरू कर दिया चाइना में। और चाइना की जो ग्रोथ स्टोरी थी, यानी कि जो ये एक आर्टिकल था कि birth of a super power, ये शुरू हुआ था investments in the stock market. अभी आप आइए फास्ट फॉरवर्ड कीजिए 2024। 2024 से पहले 2022-23 में इन्होंने रियल एस्टेट को राइज कराने की कोशिश करी, उसे स्टेबल करने की कोशिश करी, नहीं चला। मैन्युफैक्चरिंग में पैसे लगाए, नहीं चले, वो और नीचे जाते गए, क्योंकि अमेरिका ने भी पूरा इस आग में घी का डालने का काम किया। उन्होंने अपने इंटरेस्ट रेट्स बढ़ाने शुरू कर दिए, पैसों को खींचकर अपने अमेरिका में इन्वेस्ट करवा दिए। उसके कारण चाइना की हालत बहुत ज़्यादा खराब हो गई। इन्होंने जितने भी पैंतरे लगाए, जो कुछ भी करने की कोशिश करी चाइना ने, वो नहीं चला। अल्टीमेटली अब इनको वही 99 की पॉलिसी के ऊपर दोबारा से जाना पड़ रहा है। 26 सितंबर 2024 को दोबारा से वही पॉलिसी आती है, लोन्स दिए जाते हैं। चाइनीज गवर्नमेंट एक trillion मार्केट में फेंकती है, सारी कंपनीज को बोल दिया कि आप ये पैसे लीजिए, बिजनेस में नहीं लगाना है, स्टॉक मार्केट को दोबारा से आप राइज कराइए। अब आप देखिए हुआ क्या है, 26 सितंबर को पैकेज दिया है, 26, 27, 28, 29, 30 तक मार्केट जो है 25% राइज कर गई एक हफ्ते में, और दुनिया भर के जो इन्वेस्टमेंट्स हैं वो चाइना में आनी शुरू हो गई हैं और उन्होंने स्टॉक मार्केट में पैसा लगाना शुरू कर दिया। क्यों? क्योंकि दुनिया को लगता है कि जैसे 99 में चाइना ने किया था, ये स्टॉक मार्केट राइज करवाएंगे, लोगों के हाथों में पैसा आना शुरू होगा, और जब पैसा आएगा तो उससे एक सेंटिमेंट भी पॉजिटिव आता है और कंपनीज भी राइज करना शुरू कर देंगी। और जब लोगों के हाथों में पैसा आएगा तो रियल एस्टेट मार्केट अपने आप ही उठ जाएगी। ऑलरेडी 5 करोड़ मकान बनकर पड़े हैं जो बिक नहीं रहे, जब पैसा आएगा तो मकान बिकने भी शुरू हो जाएंगे। तो ये जो गेम है दोबारा से चाइना ने करनी शुरू कर दी है। अब क्या ये सस्टेनेबल है? क्या ये लॉन्ग टर्म चलेगा? क्या ये आखिरी पैंतरा है जो चाइनीज गवर्नमेंट के पास है? ये वक्त बताएगा। लेकिन मैं आपको कुछ चीजें और बताना चाहता हूं। जो चाइनीज गवर्नमेंट ने प्लान बनाया है ये एक विनिंग फॉर्मूला नहीं है, लेकिन शॉर्ट टर्म के लिए अपनी कंट्री को एक पॉजिटिव लाइट में दिखाने का एक मौका मिल गया शी जिनपिंग को। क्यों? अमेरिका में इलेक्शंस हैं और आपने नोट किया होगा जब से चाइना ने पैकेज अनाउंस किया है तब से अमेरिका में जो ये कैंपेनिंग चल रही है प्रेसिडेंशियल इलेक्शंस की, वहां पर चाइना का नाम लेना दोनों ने बंद कर दिया। ना कमला हैरिस चाइना के ऊपर कोई बोल रही है, ना ट्रंप चाइना के ऊपर कुछ भी बोल रहे हैं, क्योंकि उन्हें पता लग गया है कि चाइना ने एक ऐसा पैंतरा खेल दिया जिसका तोड़ अभी इनके पास नहीं है। आप नोट कर लीजिए, दोनों अपने कैंपेनिंग में चाइना का नाम नहीं ले रहे पिछले 10 दिनों में। एक तो ये होता है कि आपने अपने दुश्मन का नाम काम खराब खराब करना हो या उसका मुंह बंद करना हो, आप लाइन ही ऐसे खींच दीजिए कि दूसरे वाले के पास कोई जवाब ना हो।
पहली बात ये सारा एक मोटा मोटी मैंने आपको बता दिया। दूसरा, कई लोगों ने मुझे बोला जो मेरी वीडियोस बनाई थी कि भाई आप तो बोलते हैं कि चाइना की मार्केट बड़ी राइज कर रही है, भारत की भी जो है यहाँ पर डाउनफॉल आने वाला है। उसका कुछ रीज़न है। मैं खुद एक इन्वेस्टर हूँ, फाइनेंस मेरा एक सब्जेक्ट है और उसके अंदर हम हमेशा एक कॉन्सेप्ट लेते हैं कि इन्वेस्ट कब करना चाहिए। एक कैप्टन साहब है, उन्होंने मुझे बड़ी गाली निकाली। मैं एक आंसर देता हूँ, मेरा किसी से पर्सनल वैर नहीं है, मैं चाहता हूँ कि आपके पैसे खराब नहीं हो। और कई लोगों ने बोला कि गवर्नमेंट ने फॉरेक्स के अंदर इन्वेस्टमेंट बंद कर दी है, हमें दुबई में जाकर इन्वेस्टमेंट करनी पड़ती है। और भाई ये सारी इन्वेस्टमेंट जो हैं ये बहुत रिस्की हैं। चाइना ने भी इसको बैन किया हुआ है क्रिप्टो को और इवन कमोडिटीज़ के ऊपर, बिकॉज इसके अंदर जो पैसे बनाने के चांसेस ज़्यादा होते हैं तो डूबने के चांसेस उससे भी ज़्यादा हैं, इसलिए बैन किया हुआ है क्योंकि मोस्टली लोगों को इन चीज़ों की समझ नहीं होती है। अब आज की डेट में जो इन्वेस्टमेंट है वो लोग कब करते हैं? वो तब करते हैं जब राइट बहुत बढ़ रहा हो, तब इन्वेस्ट करना वो शुरू करते हैं। यानी कि उसे हम बोलते हैं एक फाइनेंशियल मार्केट में एम, कि जब एम की पोजीशन होती है, जैसे ही ये राइज करना शुरू करेगा लोग इन्वेस्टमेंट करना शुरू करते हैं, रेट नीचे आ जाता है और पैसे आपके जेब से निकल जाते हैं। लेकिन जो स्मार्ट इन्वेस्टर होता है वो काम करता है उल्टा, जब रेट गिर रहा हो तब वो इन्वेस्ट करता है और जब बढ़ता है तो रेट को वो अपने शेयर को बेच देता है। चाइना में ये पकड़ बहुत ज़्यादा अच्छी है। आज की डेट में मार्केट राइज कर रही है, इनको लगता है कि ये अभी कम से कम पाँच छः महीने ये राइज चलेगा। क्या कंट्री इसको सस्टेन कर सकती है? गवर्नमेंट ने ऑलरेडी एक trillion मार्केट में फेंक दिया जो सिर्फ स्टॉक मार्केट में ही इन्वेस्ट होने वाला है। और उम्मीद कर रहे हैं लोग कि कल 8 अक्टूबर है और 8 अक्टूबर को कम से कम 3 trillion लोगों का जो लोकल इन्वेस्टर है, छोटा इन्वेस्टर है और जो बड़े प्लेयर्स हैं जिसको हम फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस बोलते हैं, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट्स हैं, ये सारे लोग आकर अब इसके अंदर 3 trillion लगाने वाले हैं स्टॉक मार्केट के अंदर। यानी कि जितनी हमारी इकोनॉमी है उसका पैसा एक दिन में स्टॉक मार्केट में लग जाएगा। और होगा क्या, जब इतना पैसा लगेगा तो जो जितने भी अच्छे स्टॉक हैं, बुरे स्टॉक हैं, मरे हुए स्टॉक हैं, वो सारे के सारे राइज करने शुरू करेंगे। अब होता क्या है, आपको मालूम है जो स्टॉक मार्केट को फॉलो करते हैं उसके 3 स्टेप्स होते हैं। पहला स्टेप होता है कि जब मार्केट राइज करती है तो सब कुछ राइज करता है, उसमें सब कुछ राइज करेगा और उसके बाद एक डिप आएगा। डिप आने के बाद जो तो अच्छे स्टॉक है वो फिर बढ़ने शुरू होंगे, जो बेकार स्टॉक थे वो नीचे गिरे ही रहेंगे, ऊपर उठेंगे नहीं। लेकिन एक थर्ड स्टेज होती है जिसको बोलते हैं कि बेकार स्टॉक। जो बेकार के स्टॉक है जिनकी इतनी हाई प्राइस हो गई थी, वो प्राइस अब लोगों को पता लगता है कि ये तो बेकार के स्टॉक थे, हमने इस पे पैसे लगाए हुए हैं, इसको निकालने की वो कोशिश करते हैं, अनदर एक और डिप आना शुरू होता है। तो अल्टीमेटली जो अच्छे स्टॉक हैं वही मार्केट में रहते हैं, दूसरे बाकी के जो है वो एक्सपोज हो जाते हैं। चाइना के अंदर भी ऐसा ही होगा।
अब जो पिछले एक हफ्ते में हुआ है एक पागलपन की तरह है, सारे के सारे स्टॉक, इवन Real estate के जो स्टॉक्स हैं, जबकि गवर्नमेंट ने Real estate के लिए कोई भी पॉलिसी अनाउंस नहीं करी है, वो भी राइज कर गए। 10% 15% राइज है, जबकि मकान बिक नहीं रहा, मार्केट में प्राइसेस डाउन जा रही थी, अभी आकर थोड़ी सी स्टेबल हुई हैं और Real estate वालों ने थोड़ा सा रेट्स को इंक्रीज किया है ताकि कुछ तो प्रॉफिट बुकिंग हो, और लोगों ने स्टॉक्स के ऊपर पैसे लगाने शुरू कर दिए, यानी कि अंधाधुंध अभी पैसा लगाया जा रहा है। मैंने आपको अगर याद होगा 6 महीने पहले बोला था कि जो चाइनीज लोग हैं उन्होंने इन्वेस्टमेंट्स करनी बंद कर दी हैं। 12 trillion तो बैंकों में लोगों का सेविंग अकाउंट्स में पड़ा है कि इस पैसे को अभी हम सेफ रख रहे हैं फ्यूचर के लिए, कभी अपॉर्चुनिटी आएगी तो इन्वेस्ट कर देंगे, बेशक वो फॉरेन में करें या वो अपने कंट्री में करें। तो अभी जो वो 12 trillion है उसमें से 3 trillion मिनिमम वो पैसा stock market में लगने वाला है, जिससे stock market राइज करेगी। अभी आप सुनेंगे ओ जी बल्ले बल्ले होगी चाइना की, बल्ले बल्ले नहीं है, ये शॉर्ट टर्म के लिए है। शॉर्ट टर्म कंट्रीज के लिए 5-6 महीने शॉर्ट टर्म ही होता है, उसके बाद पता लगेगा कि क्या होना है। और अमेरिका इस चीज़ को बर्दाश्त नहीं करेगा कि चाइना जो बिल्कुल मिट्टी में मिला हुआ था वो अब उठने की कोशिश कर रहा है। अमेरिका भी कोई ना कोई हरकत करेगा। एक हरकत तो कर दी कि उसने मिडल ईस्ट में एक वॉर शुरू करवा दिया। वो वॉर शुरू होने से तेल के प्राइसेस बढ़ गए, कोल के प्राइसेस बढ़ गए, और उससे एक ही काम होगा कि जो मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट है चाइना की वो अब डाउन इंक्रीज होनी शुरू होगी और एक्सपोर्ट्स कम होंगे। ऊपर से अमेरिका ने प्रेशर डाला यूरोप के ऊपर कि आप एंटी डंपिंग लगा दीजिए चाइनीज टेक्नोलॉजी के ऊपर, ताकि जो यहाँ से इलेक्ट्रिक व्हीकल्स हैं, मोबाइल्स हैं या इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स हैं उसको महंगा किया जाए, इंपोर्ट ड्यूटी इंक्रीज की जाए, ताकि चाइना उठ ना पाए। तो अमेरिका वो सारे काम कर रहा है कि चाइना को उठने नहीं देना है, भारत को भी उठने नहीं दे रहा है, और ये सारी हरकतें भारत के साथ भी वो करता जा रहा है। तो ये नटशेल में बता दिया। अब आखिरी पॉइंट, एक महानुभाव ने कहा आपने तो बोला था कि चाइनीज गवर्नमेंट जो है वो लोगों को खुद बोल रही है कि आप बाहर जाकर इन्वेस्ट कीजिए, चाइना में इन्वेस्ट मत कीजिए। अभी आप बोल रहे हैं कि चाइनीज लोग भाग रहे हैं यहाँ से। ओ भाई, जिनको बोला है, अब इस महानुभाव को मैं समझा दूं कि जो चाइनीज गवर्नमेंट ने बोला है, जो बड़े बड़े कंपनीज हैं उनको बोला कि आप भारत बाहर की कंपनीज में जाकर, कंट्रीज में जाकर आप इन्वेस्ट कीजिए, जैसे अदानी है, रिलायंस है, इवन एयरटेल है, जो बड़ी टाटा है, ये बड़ी कंपनीज हैं। यही कंपनीज जाकर बाहर जाकर बिलियंस ऑफ डॉलर्स इन्वेस्ट करती हैं और वहां पर मैन्युफैक्चरिंग भी करेंगी और पैसा कमाकर भारत में वापस भेजेंगी। वही हाल चाइना का भी है। कुछ चंद लोग हैं जो 100, 200, 500 कंपनीज हैं जो बड़े वाली हैं, उन सबको बोल दिया आप जाइए दुनिया में, आप जाकर फैक्ट्रियां लगाइए और वहां से पैसे कमाकर वहां पर एक तो मार्केट को टेक ओवर कीजिए और पैसे कमाकर वापस भेजिए।
लेकिन जो लोग निकल रहे हैं, कंपनियां तो निकली हैं, पाँच सौ हज़ार कंपनियां निकली होंगी चाइना से जो बाहर की कंट्रीज में जाकर उन्होंने इन्वेस्ट किया है, लेकिन जो लाखों लोग यहाँ से निकल गए सिर्फ इसलिए कि उनको लगता है कि चाइना की अब जो स्टोरी है, चाइनीज स्टोरी, ये ख़त्म हो गई है, हमारे पैसे सेफ नहीं है, हमें बाहर निकलना चाहिए। तो दोनों चीज़ों में बड़ा ही फ़र्क है। प्लीज़ ट्राई टू अंडरस्टैंड। मैं कोई भी चीज़ हवा में बात नहीं करता हूँ, बहुत गहरी मेरी नज़र भी है और पकड़ भी है इन सारे सब्जेक्ट्स के ऊपर। इसलिए कमेंट देने से पहले, गाली निकालने से पहले थोड़ा सोच लीजिए और थोड़ा प्यार से जय श्री राम बोलना कभी मत भूलना। तो ये नटशेल में बताया मैंने आपको कि चाइना अपने आप को बचाने के लिए कौन सी गेम खेल रहा है। ये गेम वही है जो 99 में जिसने इसे एक सुपर पावर का एक स्टेटस बनाने के लिए इसने नींव रखी थी। क्या आज की जो चीज़ है इसे वो सुपर पावर की स्टेज तक लेके जाने के लिए दोबारा से काम आएगी, ये वक्त बताएगा। मुझे लगता है ऐसा कि गवर्नमेंट इसे अब छोड़ने वाली नहीं है। इन्हें एक विनिंग फॉर्मूला मिल गया, पूरे कंट्री में पॉजिटिविटी है आज की डेट में, बिजनेस डाउन है सबको पता है, लेकिन उनको लगता है कि अगर stock market में पैसे बन रहे हैं और stock market में पैसा जब बनता है तो बहुत जल्दी से बनता है, तो लोग उसके अंदर अब एंटर कर रहे हैं। और ये एक स्टेज है जिसको हम बोलते हैं एम वाली स्टेज है, जो मैंने पहले बताया था आपको। ये एम वाली स्टेज में आ गया है, हर चीज राइज कर रही है, लोगों का इन्वेस्टमेंट्स अब इंक्रीज होने शुरू हो गए हैं stock market के अंदर। ये कितना लंबा चलेगा? मेरे हिसाब से it will carry on for few months unless and until America कोई और गंदी गेम ना खेल दे कि चाइना को नीचे लगाना है मिट्टी में, और उसके लिए अमेरिका कोई भी हद तक जा सकता है। वक्त बताएगा। और जैसे ही मुझे कोई लेटेस्ट इंफॉर्मेशन या एडवांस में इंफॉर्मेशन मिलेगी, I will again share with you. Thank you. जय हिंद एंड जय सिया राम।